नमस्कार दोस्तोव, 다음 दोस्तो आज हम लोग करेंगे Magic Square के बारे में इस से फाले मेरा दो वीडियो है magic square पर उसमें क्या है? उस वीडियो में हैं कि तीन खंड बला बताया हुआ है उसके बाद पांच बला बताया हुआ है आज हम लोग बात करेंगे वो दोनों को पार्ट 1 और पार्ट 2 का जो magic square का वीडियो है उसको एक ही में अगी देखेंगे ताकि वो क्या है कि जल्दी से अपको ध्यान में आएगा और उसके लिए मैं अभी इसके कुछ rules हैं 3-4 rules हैं वो rules पहले थोड़ा बतला देता हूं उसक बनेंगे मतलब यह 3 होगा 5 होगा 7 होगा या 9 होगा इस तरह होगा 2 3 2 2 4 6 8 10 यह सब नहीं होगा तो अभी हम लोग इस 3 वाले और 5 वाले के बारे में जानेंगे चलिए जानते हैं यहां से start करेंगे सबसे पहला जो rule है यह order number होगा और दूसरा यह हमेशा यह 3 से निकलेगा और जब यह निकलने के बाद सबसे last में आता है तो उसके बाद फिर यहां से निकलेंगे तो फिर last में जाएगा ऐसा नहीं है कि यहां से निकलने के बाद इसमें यह digit को fill कर देंगे यह दूसरा rules हो गया तीसा rules है कि हमेशा जब यहां जो एंगल आ जाएगा तो इस एंगल में बाहर यह चार एंगल है ना इसका कौन है एक दो तीन और चार कौन है तो बाहर नहीं निकल सकते हैं उसके लिए क्या है कि इस इसमें फिलिंग होने के बाद इसके नीचे से start करे इस चलिए आप देख लिए आपको समझ में आ जाएगा वन से start करते हैं यहां से निकलने के बाद यह आएंगे दो फिर निकलने के बाद यहां से 3 यह फिल है इसलिए यहां से नीचे से 4 5 6 अभी तो इंगल आ गया तो इसके नीचे से start करेंगे 7 जर से 8 और इधर से 9 आप इसको कैसे भी आड़ करेंगे सेम नमबर आएगा जैसे इधर से एड़ करेंगे तो 15 आएगा इधर से एड़ करेंगे तो 15 आएगा इसे भी आड़ करेंगे 15 ऐसे भी आड़ करेंगे इसलिए इसको मैजिक स्क्वाइर बोल जाता है किसी भी तरह से स्क्वाइड करेंगे व यहां से आप कि अधिवाला फिल है कि यह फिल है श्राइब अधिया है कि यह इंगल आ गया इसे इसके नीचे से आगे भड़ा हुगा है फिल है कि यहां से आएगा और यह इस तरह इसको किसी भी तरह से आट करेंगे सेम आएगा बड़ावर आएगा इसलिए इसको मैजिक स्कॉार का जाता है तो इस वीडियो में हम लोग यह थी वर्टिकल और ओर जियन्टल थी स्कॉार के बारे में सीखें हैं फाइव के बारे में जान चुके हैं अभी वीडियो में 9 के बारे में जानेगे इस तरह हम लोग मतलब और 3-4 वीडियो बना करके सीखेंगे तो अगर मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को लाइक किजिए सब्सक्राइब किजिए आई होब कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा फनी होगा और इसके साथ में कुछ लर्निंग भी होगा थैंक यू फर वाचिंग वीडियो